Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपको Amazon Pay Later service को एक्टिवेट करने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो अगर आप एक Amazon user हैं, जैसे कि अगर आप Amazon app में कोई शॉपिंग करते हैं, तो इस सर्विस को एक्टिवेट करके, जिसका नाम है Amazon Pay Later, इसे एक्टिवेट करके आप कोई भी शॉपिंग कर सकते हैं, बिल पेमेंट्स कर सकते हैं, रिचार्जेस कर सकते हैं। तो आप बोलेंगे कि इसका बेनिफिट क्या है? तो फ्रेंड्स, अगर आप इस सर्विस को एक्टिवेट कर लेते हैं तो इसमें आपको एक क्रेडिट लिमिट मिलता है। जस्ट लाइक क्रेडिट कार्ड्स में एक क्रेडिट लिमिट मिलता है, उसी तरह से आप Amazon Pay Later service को एक्टिवेट करके आप एक क्रेडिट लिमिट यहाँ से ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे बेनिफिट ये मिलेगा कि जो भी आप शॉपिंग करेंगे एक महीने में, या फिर आप बिल पेमेंट्स करेंगे, रिचार्जेस करेंगे, तो इसका जो भुगतान है या फिर इसका जो पेमेंट है वो आपको अगले महीने के पाँच तारीख तक करना होगा। तो आपको एक समय मिल जाता है, इसमें इंटरेस्ट फ्री समय मिल जाता है, क्रेडिट पीरियड मिल जाता है, जिसमें कि आप कोई भी शॉपिंग कर सकते हैं या फिर आप रिचार्जेस कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप इस सर्विस को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे Amazon Pay Later service को एक्टिवेट किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहता है, तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस तरह के वीडियोस को फ्रिक्वेंटली देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को दबाना नहीं भूलिएगा ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Amazon Pay Later service को एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Amazon ऐप ओपन कर लेना है और इसमें लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आपको Amazon पे का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, ऊपर दाहिनी तरफ आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा Amazon Pay Later get started. तो अभी देखिए यहाँ पे हमारा Amazon Pay Later activate नहीं हुआ है, तो हमें इसे एक्टिवेट करना है। तो एक्टिवेट करने के लिए आपको गेट स्टार्टेड लिंक पे यहाँ पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, गेट स्टार्टेड ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको साइन अप का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, साइन अप इन 60 सेकेंड्स। अभी नीचे दोस्तों आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको how to activate का इंस्ट्रक्शंस दिख रहा होगा कि कैसे आप Amazon Pay Later service को एक्टिवेट कर सकते हैं। दोस्तों, Amazon Pay Later service में आपको ईएमआई का भी एक ऑप्शन मिलता है, ईएमआई का भी फैसिलिटी मिलता है, जिसके द्वारा आप अपने कोई भी परचेज को तीन से चौबीस महीने तक का ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो sign up in sixty seconds button पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखिए कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। सबसे पहले आपको अपने डिटेल्स को यहाँ टाइप करना है, जैसे कि अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, और उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे सेकंड स्टेप में आ जाएंगे, जो कि है वेरीफाई आइडेंटिटी। तो अब हमें अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ टाइप करना होगा, नीचे अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप करना होगा और उसके नीचे है टर्म्स एंड कंडीशन, जिसे हमें चेक करना है और एग्री एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह का प्रोसेसिंग चलने लगेगा, ऑटोमेटिक है, ये डिजिटल प्रोसेस है, तो यहाँ आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ आपको सिर्फ वेट करना होगा। वेट करने के बाद देखिए नेक्स्ट स्क्रीन में आपको यहाँ पे अपने आधार नंबर को टाइप करना है। आधार नंबर को टाइप करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है और जो भी मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड के साथ लिंक है उसमें एक ओटीपी कोड आएगा, जिसे कि आपको यहाँ इस बॉक्स में टाइप करना है और नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा कि आपका जो आधार नंबर है वो यहाँ वेरीफाई हो जाएगा। तो अभी देखिए वेरीफाई हो रहा है, तो यहाँ हमें थोड़ा सा वेट करना होगा। ये एक डिजिटल प्रोसेस है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ थर्ड स्टेप में हम आ गए हैं जो कि है फाइनलाइजिंग क्रेडिट। तो यहाँ देख सकते हैं आप थर्टी थाउजेंड का हमें यहाँ पे लिमिट मिला है Amazon Pay Later. तो अब हमें यहाँ पे इस चेक बॉक्स में क्लिक करना है और नीचे एग्री एंड कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है और ये Amazon Pay Later का जो लिमिट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो अब एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली अमेज़न के ऐप में आ जाएंगे। ठीक है, आप होम पेज में आ जाएंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं ऊपर Amazon Pay Later में हमारा थर्टी थाउजेंड का जो क्रेडिट लिमिट है वो एक्टिवेट हो चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी Amazon Pay Later सर्विस को एक्टिवेट कर सकते हैं, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑटो रिपेमेंट का भी ऑप्शन है जिसे कि आप क्लिक करके ऑटो रिपेमेंट को ऑन कर सकते हैं। इससे ये फ़ायदा आपको मिलेगा कि अगर देखिए आप अपने जो पेमेंट डेट है उसे आप भूल जाते हैं तो ये ऑटोमेटिकली जो भी आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट से डेबिट हो जाएगा। तो आप चाहे तो इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देख करके आप भी अपने Amazon Pay Later सर्विस को एक्टिवेट कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। Thank you very much for watching this video.